Kya Ye Match FIX Ta? क्या पाकिस्तान यूएसए से जानबूझकर हारा है? क्या पाकिस्तानी टीम के ऊपर प्रेशर था यूएसए से हारने का? बहुत सारी बातें सोशल मीडिया के ऊपर चल रही है, मैं इसको आपको सारी की सारी रियलिटी बताने जा रहा हूं। अकाउंट को फॉलो नहीं किया तो कर ले, वीडियो को भी लाइक कर ले। देखिए, सबसे पहले तो आपको ये तस्लीम करना पड़ेगा, USA has played much better cricket than us. USA ने हमसे बहुत अच्छी CRICKET खेली। यूएसए ने एक दफा नहीं, यूएसए ने हमें एक दिन के एक मैच के अंदर दो दफा हराया है। और यूएसए की बॉलिंग भी आपसे ज्यादा अच्छी थी, यूएसए की फील्डिंग भी आपसे ज्यादा अच्छी थी, यूएसए की बैटिंग भी आपसे ज्यादा अच्छी थी। कनाडा की बैटिंग ने इसी यूएसए की बॉलिंग के अगेंस्ट इसी ग्राउंड के अंदर 194 किया था और हमने कितने किए 159। अगर बात करें बॉलिंग की तो हमारे बड़े बड़े आमिर, शाहीन, हारिस, नसीम सारे के सारे एक्सपोज होके रह गए यूएसए की बैटिंग के आगे। तो जो लोग ये बातें कर रहे हैं कि यूएसए वाला मैच पाकिस्तान का फिक्स था, पाकिस्तान जानबूझ के आ रहा है, ये ज्यादती कर रहे हैं, ये ज्यादती कर रहे हैं यूएसए की टीम के साथ। उन्होंने अच्छी CRICKET खेली, उनके ऊपर ऐसा इल्जाम न लगाए। हमारी टीम इस लायक ही नहीं कि वो यूएसए की टीम जैसे जीत सके। बाबर आजम की आपने प्रेस कॉन्फ्रेंस सुनी ना, काफी ज्यादा दुखी थे, लेकिन क्या फायदा हुआ। बाबर को बहुत समझाया था प्लेयर से जान छुड़वा ले, एट द एंड बाबर पे ही इल्जाम आ रहा है। बाबर ही कैप्टनसी में आप जिम्बाब्वे से हारे, बाबर ही कैप्टनसी में आप अफगानिस्तान से हारे, बाबर ही कैप्टनसी में आप आयरलैंड से हारे, और बाबर की ही कैप्टनसी के अंदर आप अब, अब यूएसए से भी हार गए। वो यूएसए आपकी 77 इयर्स की जो CRICKET थी ना, उस पर सवालिया निशान बन गया है कि कल की आई टीम ने आपको हरा दिया। 77 साल से आप CRICKET खेल रहे हैं और आप जिसको कहते हैं उस टीम से हार गए जिसको कोई पूछता भी नहीं है। यही इंडिया की टीम होती तो वन साइडेड मैचेस हराती, तब भी इंडिया की टीम हमसे अच्छी है। क्यों? क्योंकि वो हमेशा छोटी टीम के अगेंस्ट हाई लेवल की CRICKET खेलते हैं और हम छोटी टीम के अगेंस्ट उनके लेवल के ऊपर जाके खेलते हैं। बहुत सारे मैचेस से शाहीन ने अगर वो आखिरी ओवर के अंदर कैच पकड़ा होता तब भी हम जीते होते, हारिस रऊफ ने फुल टॉस ना फेंकी होती तब भी हम जीते होते, आपके इफ्तिखार अहमद फुल टॉस के ऊपर आउट ना हुए होते तब भी हम जीते होते, आमिर ने एक्स्ट्रा 7 रन ना दिए होते तब भी हम जीते होते, रिजवान ने सही विकेट कीपिंग की होती तब भी हम जीते होते, फखर जमान को फेस करवाया होता तब भी हम जीते होते। यही नहीं, आपके जिसको कहते हैं, मैं क्या बोलूं, आजम खान अगर उनको ना खिलाया होता तब भी हम जीते होते। लेकिन ये सब कुछ हुआ हमने जानबूझ के किया और हम हारे हैं, ये हम अपनी गलतियों से हारे। तो ये इल्जाम मत लगाएं कि ये मैच फिक्स था, पाकिस्तान जानबूझ के यूएसए से हारा। पाकिस्तान को यूएसए ने अच्छी खासी शिकस्त दी है, यूएसए ने पाकिस्तान को आउट प्ले करके रखा है। तो इस चीज को एडमिट करना चाहिए कि हम हारे हैं और हमारे जिसको कहते हैं वर्ल्ड कप शुरू होने से पहले खत्म हो गया। जो हमने ख्वाब देखे थे वो सारे के सारे टूट के रह गए, क्योंकि अगली जो कहानी है वो बड़ी मुश्किल है। अब यहां से सुपर एट के लिए जाना बहुत मुश्किल है, क्योंकि यूएसए के 4 पॉइंट्स हो चुके हुए हैं और हम इंडिया से जीत ही नहीं सकते। जो हमारी टीम का हालात है, ये कैसे जीतेगी? ये तो फाइटिंग स्पीड करने के इनका तो नजर ही नहीं आ रहा। आपके बॉलर्स, अगर मैं बात करूं शाहीन शाह अफरीदी की, मुझे शाहीन अभी भी जिसको कहता है अपनी 100% बॉलिंग करता नजर ही नहीं आ रहा।
शाहीन में वो बात रही नहीं है। शाहीन अभी भी जिसको कहते हैं ना इसी चक्कर के अंदर है कि ये हारे और मुझे कैप्टनसी मिल जाए। शाहीन अपना हंड्रेड परसेंट दे ही नहीं रहा। हालांकि आमिर ने सेकंड लास्ट ओवर बड़ा शानदार करवाया था, लेकिन उसके बाद सुपर ओवर में भी आमिर के साथ बड़ा पैरा हुआ, आमिर को ओवर दे दिया और आमिर जिसको कहते हैं क्या उसने किया हम सबको पता है। लेकिन अगर आप ये सोचे, अगर आपको 160 रन डिफेंड करने हो और 15 रन का आखिरी ओवर आ जाए, 15 रन बहुत ज्यादा होते हैं। हारिस रऊफ ने हमें निराश किया, डिसअपॉइंट किया दो फुल टॉसेस करके। और सिमिलरली पाकिस्तान को जब सुपर ओवर में फुल टॉसेस मिली, पाकिस्तान उसके ऊपर आउट हो गया।